लेटेस्ट यूज अपडेट के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकॉन को दबाना ना भूले श्रीलंका तूर में स्विमिंग पूल में डूबने से एक भारतिय युवा क्रिकेटर की मौत हो गई है मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक श्रीलंका तूर पर गई अंडर सेवेन टीम क्रिकेट टीम के एक प्लेयर की मौत पमुनगमा नाम के होटेल में हुई है आपको बता दें कि भारतिय टीम भी श्रीलंका टूर पर है जहां उसने कल श्रीलंका को एक T20 मैंच में भी साथ विकेट से हरा कर इस टूर में लगातार नौई जीत दर्ज की मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक 12 साल का ये क्रिकेटर अपने तीन और साथियों के साथ स्विमिंग पूल में था जब यह घटना हुई प्लेयर गुजरात का बताया जा रहा है जिसके नाम का अब तक पता नहीं चल पाया है बताया जा रहा है कि अचानक 13-13 लड़का स्विमिंग पूल में ही डूब गया इसके बाद जब तक उसे हॉस्पिटल ले जाया गया तब तक काफी देर हो चुकी थी एक श्री लंका इनियूज वेब साइट के मुताबिक बॉड़ी को पोस्ट मॉटम के लिए रगामा टीचिंग हॉस्पिटल लाया गया है आपको बता दें कि अंडर सेवेण टीम क्रिकेट टूर्नामेंट के लिए भारत से 19 सदस्य टीम श्री लंका टूर पर गई हुई थी जिसमें 12 साल का मुन तब ही शामिल था परमू नुगमा पुलिस मामले की जाज कर रही है